आज मैं लाई हूँ आपके लिए एक ऐसी वीडियो, सॉल्टी वाटर, नमक वाला पानी। अगर हम बर्तन में बॉईल वगैरह करते हैं तो बर्तन बहुत ज़्यादा ख़राब हो जाते हैं, उनमें सॉल्ट जमा हो जाता है, नमक जमा होने की वजह से बर्तन बहुत ख़राब दिखने लगते हैं। तो यही प्रॉब्लम मैं दूर करूँगी आपकी, बहुत अच्छी तरीके से क्लीन करना बताऊंगी। तो प्लीज़ video ko Pura dekhiye, बिल्कुल भी स्किप ना करें। देख सकते हो कितना ज़्यादा सॉल्ट यहाँ पे निकला है एक बर्तन से। तो प्लीज़ वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर एंड Subscribe जरूर कीजिए। तो चलिए हम क्लीन करते हैं। मेरे पास ये वाला भगोना है, यहाँ पे पानी गर्म करने की वजह से भगोना बहुत ज़्यादा ख़राब हो गया है। अगर आप बैचलर हो, अगर आपके बच्चे हॉस्टल में रहते हो, तो पानी गर्म करने की वजह से जो सॉल्टी वाटर होता है वो सारा जाके बर्तन में डिपॉजिट हो जाता है। तो आज हम इसे ही क्लीन करेंगे। तो यहाँ पे मैंने गैस की फ्लेम को ऑन कर लिया है और जो भी बर्तन आपको क्लीन करना है, सॉल्टी बर्तन, उसे आपको गैस फ्लेम पे रख देना है। तो यहाँ पे मैंने फास्ट करके रखा है गैस की फ्लेम को। ये देखिए, ऐसे ही आपको फास्ट कर देना है। इससे क्या होगा, नमक हमारा थोड़ा सा लूज हो जाएगा और नमक जहाँ पे भी है वहाँ पे वो छोड़ने लगेगा अपनी जगह को। तो ऐसे ही आपको गर्म करते रहना है भगोने को। तो चलिए ऐसे ही हम गर्म करेंगे जब तक कि ये थोड़ा यहाँ पे रिलीज़ ना करने लगे। तो प्लीज़ ये वाला वीडियो बिल्कुल भी स्किप ना करें, क्योंकि ये प्रॉब्लम हमारे घर घर में होती ही होती है, ज़्यादा हो या कम हो, पर बर्तन में सॉल्ट तो जमा हो ही जाता है। तो देखिए ऐसे ही आपको घुमाते हुए यहाँ पे बर्तन को ऐसे ही गर्म कर लेना है। गर्म करने से क्या होगा, नमक की पपड़ी उकड़ने लगेगी, इसमें जो डिपॉजिट है सॉल्ट वो उकड़ने लगेगा। तो यहाँ पे मैं थोड़ी देर के लिए और गरम कर लेती हूँ। तो देख सकते हो फ्रेंड, यहाँ पे थोड़ा सा लूज हो चुका है यहाँ पे नमक। तो यहाँ पे कोई भी चाकू से या कोई भी धार वाले आप यहाँ पे इसे आपको थोड़ा सा रिलीज कर सकते हैं। देखिए निकलने लगा है। आप यहाँ पे कोई भी शार्प नाइफ लेके या कोई भी अगर आपके पास कलची वगैरह हो तो उससे आपको ऐसे ही खुरच लेना है, क्योंकि ये बहुत आसानी से रिलीज़ हो जाता है। आपको अगर डिपॉजिट थोड़ा सा कम है तो ज़्यादा मेहनत आपको नहीं लगेगी, अगर थोड़ा सा ज़्यादा है तो आपको मेहनत यहाँ पे ज़्यादा लगेगी। तो देखिए ऐसे ही आपको धीरे धीरे करके इसे खुरच लेना है, थोड़ा सा गर्म करते रहना है और इसे आपको खुरच लेना है। तो ये वाला प्रोसेस थोड़ा सा सावधानी में करें, क्योंकि भगोना हमारा बहुत ज़्यादा गर्म है तो इससे आपको चोट भी लग सकती है। आप देख सकते हो यहाँ पे मैंने चाकू ले लिया है और कितना आसान तरीके से यहाँ पे नमक निकलने लगा है, देख सकते हो आप यहाँ पे। तो ये देखिए फ्रेंड, आसानी से डिपॉजिट हुआ, यहाँ पे नमक निकल रहा है। तो ऐसे ही आपको करना है, गरम करते रहना है, ऐसे ही चाकू से आपको खुरचते रहना है।
तो देखिए फ्रेंड, ऐसे ही मैं खुरचते रहूँगी क्योंकि ये वाला भगोना बहुत ज़्यादा ख़राब हो चुका है। अगर आपके बच्चे हॉस्टल में रहते हो, अगर आप मायके चले गए हो, तो हमारे साथ ऐसी वाली दिक्कत बहुत ज़्यादा आती है घर में। तो ये देखिए मैंने यहाँ पे इतना सारा खुरच लिया है। तो अब देखिए इतनी सारी खुरचन यहाँ पे निकल चुकी है। तो चलिए मैं यहाँ पे करती हूँ दूसरा प्रोसेस। तो यहाँ पे देखिए जो एक्स्ट्रा सॉल्ट है यहाँ पे अच्छी तरीके से हमारा निकल चुका है। यहाँ पे मैं थोड़ा सा ऐड करूँगी हार्पिक। आपके पास अगर हार्पिक हो वो भी आप ले सकते हो, चाहे तो आपके पास कोई भी अगर लिक्विड हो तो उसका भी आप यूज़ कर सकते हो। हार्पिक में थोड़ा सा इसे ऐड करूँगी ऐसे ही, इससे भी बहुत आसान तरीके से निकल जाता है। जो भी सॉल्ट वगैरह जमा हो जाती है या कोई भी गंदगी भी हो तो भी इसे निकल जाती है। सॉरी, यहाँ पे लाइट चली गई थी, उसमें मैं ऐड करूँगी नमक एक चम्मच के करीब और थोड़ा सा इसमें मैं ऐड करूँगी पानी और इसे हमें फिर से गर्म करना है। तो देखिए फ्रेंड, यहाँ पे मैंने गैस की फ्लेम को ऑन कर लिया है, इसे मैं अच्छी तरीके से गर्म कर लूँगी। तो आप देख सकते हो यहाँ पे बबल्स भी आने लगे हैं, जो हमारा नमक है थोड़ा सा रिलीज़ हो जाता है, जिससे क्या होगा, हम अगर किसी जूने से अगर क्लीन करेंगे तो बहुत आसानी से ये वाला प्रोसेस हो जाएगा। तो आपको ऐसे ही कर लेना है। तो ये देखिए मैंने यहाँ पे पानी गिरा लिया है, कितनी हद तक यहाँ पे क्लीन हो चुका है, आप देख सकते हो कितना सारा यहाँ पे सॉल्ट था वो बहुत हद तक क्लीन हो चुका है। अगर आपके केस में बहुत ज़्यादा सॉल्टी है जैसे मेरे भगोने में है तो इसे फिर से एक बार आपको गैस स्टोव पे रख देना है। थोड़ा सा इसे बंद करके ऐसे ही आपको चाकू से इसे निकाल देना है। तो आपने देखा कितना सारा यहाँ पे सॉल्ट निकला है एक भगोने से, मैंने आपके सामने ही किया है पूरा प्रोसेस। तो इसे ज़रूर आप आजमाइए, बहुत ज़्यादा हेल्पफुल है। तो देख सकते हो यहाँ पे किस हद तक यहाँ पे क्लीन हो चुका है, पर यहाँ पे थोड़ा सा फिर से सॉल्ट बचा है तो मैं एक बार इसे फिर से गर्म कर लूँगी और एक चाकू की सहायता से धीरे धीरे करके जितना निकल सके उतना मैं निकालने की कोशिश करूँगी। आप चाहे तो ये वाला प्रोसेस दो बार भी आप कर सकते हो, जिससे भी धीरे धीरे से निकल जाएगा पूरा ही सॉल्ट जितना भी डिपॉजिट है। तो ये प्रोसेस आप दो से तीन बार भी करोगे तब भी बहुत ज़्यादा आसान रहेगा। जब भी आप पानी गर्म करते हो तो पानी गर्म करने के तुरंत बाद आपको बर्तन को अच्छी तरीके से क्लीन कर लेना चाहिए, जिससे क्या होता है बिल्कुल भी सॉल्ट डिपॉजिट नहीं होता है। तो वैसा करने से भी बहुत अच्छी तरीके से सॉल्ट यहाँ पे निकल जाएगा। ये देखिए बर्तन बहुत अच्छा गर्म हो चुका है, उसमें मैंने प्लेन वाला पानी डाल दिया। तो यहाँ पे थोड़ा सा मैं लिक्विड जो हम यूज़ करते हैं विम वगैरह उसे मैं डाल दूंगी और एक जूना लेके बहुत अच्छी तरीके से इसे रगड़ लूँगी।
ताकि जितना भी क्लीन हो सके वो अच्छी तरीके से हो जाए। आपको ये वाला प्रोसेस नीचे बैठ के भी आप कर सकते हो। मेरा तो एक साइड कैमरा था इसलिए मेरे को धीरे धीरे यहाँ पे मैं रगड़ रही थी। तो ये देखिए ऐसे ही आपको पूरा क्लीन कर लेना है, बहुत आसानी से क्लीन हो जाता है। तो ये वाला प्रोसेस आपको कैसा लगा प्लीज़ मुझे ज़रूर बताइए। देख सकते हो इतना हद तक ये क्लीन हो चुका है। मैं सेकेंड टाइम फिर से इसे रिपीट करूँगी तो बहुत आसान तरीके से पूरा हो जाएगा। देख सकते हो कितना सारा यहाँ पे सॉल्ट डिपॉजिट हुआ था। अगर ये वीडियो थोड़ी भी आपको हेल्पफुल लगी हो तो प्लीज़ इसे ज़रूर शेयर कीजिए ताकि दूसरों को भी ये वाला आइडिया मिल सके और अपने बर्तन को क्लीन कर सके। तो देखिए कितना सारा सॉल्ट यहाँ पे निकला है हमारे भगोने से। तो प्लीज़ वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिए। उससे मुझे एक मोटिवेशन मिलती है अच्छी अच्छी वीडियो बनाने के लिए आपके लिए। तो चलिए मिलते हैं आपसे ऐसे ही अगले वीडियो में।